हाई गाई जयानमान स्वागत आप सभी का आपके अपने चैनल अमिताउजा जहां कोशिश लगातार आप तक अपडेट के साथ प्रॉपर इंफरमेशन पचाने की हमारी बनी हुई है जाइज जयमें 2022 के एक्जाम की फॉरम फिलिंग का प्रॉसेस चल रहा है करीमन अभी तक 220,000 सारा बच्चे जयमें का फॉरम बर चुके है और इस साल 10 लेक से जादा बच्चों के जयमें 2022 एक्जाम में बैठने के एक्सपरेशन दिखाई दे रही है आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले है कि जयमें 2000 के पहले अटेंट यानि एप्रेल के अटेंट में आप क्या मार्क्स का प्लान लेके चलें कितने मार्क्स का स्कोर का टार्गेट लेके चलें ताकि आपको इंडिया के टॉप 6 NIT में CS ब्रांच मिल पाए हम बात करने वाले हैं कैटेगरी के इसाब से भी क्यों कैटेगरी के साब से मार्क्स की जो कैल्कूलेशन है ये चेंज हो जाती है अगर मैं जर्नल कैटेगरी की बात करूँ NIT तिर्ची के लिए 240-270 मार्क्स EWS और OBC को CS के लिए 235-260 मार्क्स SCST को 190 से 195 मार्क्स प्लान करके चलना चाहिए अगर वो NIT तिरशी चोंडिया का टॉप NIT है वहाँ वो CS ब्रांच लेंगे पढ़ना चाहता है साथ-साथ NIT वारंगल NIT सूरत कल के लिए जनरल के लिगरी के बच्चे को 235 से 250 मार्क्स OBC EWS को 225 से 245 मार्क्स SCST को 160 से 170 मार्क्स भी अगर वो लेकर के आ रहा है तो NIT वारंगल और सूरत कल में उसको CS ब्रांच मिलने के चांसेद बन रहा है साथ-साथ NIT इलाबाद, रावर केला और जैपूर NIT जोकी इंडिया के टॉप 6 NIT में काउंट होता है अगर इसमें CS ब्रांच लेकर पढ़ना चाहते है केडिगरी आपके जनरल है तो आपको 225 से 235 मार्क्स EWS और OBC को 220 से 225 मार्क्स SCST को 145 से 155 मार्क्स भी अगर वो लेकर के आ रहे है और केडिगरी उनके SC ये ST है तो उनको इलाबाद, राउरकेला और जैपूर में CS ब्रांच मिल सकती है गाइस हमारी कोशिश रहेगी कि हम इडिया के सारे NIT में CS ब्रांच के साथ साथ Core branches के लिए भी अगर आप पढ़ लेना चाहते है और Core branches का भी अगर आप Target लेके चलना चाहते है तो कोशिश रहेगी बहुत सारे वीडियो आपके बीच लेकर के आने के जिसमें category के साथ से मापको बताएंगे कि इन ब्रांचेस के लिए आपको कित स्कोर के साथ से Target का प्लान करना चाहिए करियर के update के लिए मासा चुड़ रहे और इसी तरह के content के साथ मिलते नेक्स वीडियो में Wish you all the best, मैनत करते रहे है जयानवान, bye bye, thank you very much